लोगेस मैं कुश्रिव आपका स्वागित करती हूँ आप बार बानिंग कॉसिम में सुम्बल तोकिर खान ने शालिम की ओवर एक्टिंग की दुकान बंद कर दी है चलिए मैं आप लोगों को बताती हूँ शालिम के बारे में कुछ ऐसी बाते जिसके बारे में जानने के बाद आप लोग बोलेंगे वाँ सुम्बल की भई अच्छा किया इस बंदे की ओवर एक्टिंग की दुकान तुमने बंद की है चैनल को जरू सब्सक्राइब कीजिए बैल आइकिन को दबाईए इस वीडियो को लाइक कीजिए शेर कीजिए पर यहां पर इस चैनल जो है बहुत ओवर एक्टिंग कर रहे हैं वो जो है जनता के सामने अच्छा बनना चाते हैं पर पहले तो जो सच्चाई है वो बाहर निकली जाती है पर धीरे धीरे उसको जस्तिफाइ करने शुरू कर देते हैं जहां पर इन्होंने कल गौतम को पूरा प्लान ब्लान करने के बाद नॉमिनेट किया आज जो है उनको बुरा लग रहा है जहां पर सुम्बल के पास खड़े हो के बोर रहे हैं कि सुम्बल मुझे बहुत बुरा लग रहा है गौतम जो है इदर दर घूम रहा है उसको वो काफिजा डड़ा हुआ है मैं काफिजा था मुझे बुरा लग रहा है कि मैंने बाबा उसको नॉमिनेट करके गलती तो नहीं कर दी वो चला तो नहीं जाएगा यह बहुत ही जादा ओवर एक्टिंग की दुकान खोल के सुमुल के सामने खड़े होता है सुमुल भी बहुत अच्छे से सुनती है सुमुल बोलती है कि नहीं शालिद ऐसा कुछ नहीं है सब चीजे जो है समझके हुई है और वहाँ पर अच्छे बुरे मानने के कोई जरूरत नहीं है यह हमें करना ही था और तूने भी किया तू अच्छा इंसान है मैं अच्छी इंसान हूँ मुझे पता है कि तू अच्छा इंसान है और सबको पता तू अच्छा इंसान है तो तुझे बुरा मानने के कोई ज़रूरत नहीं है जहां पर यह बाते बोलने के बाद सुम्बल शालन को मोटिवेट करती है और अपनी ओवर एक्टिंग की दुकान खोलने के बाद सुम्बल को बहुत ही अजीप सा मुझ बना के थैंक्स बोलते हुए नजराते हैं कि सुम्बल थोड़ा पिस्ड ओफ हुआ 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 तो वो में से एक जाएगा और आज तो ये बात बोल रहा है कि मुझे बुरा लग रहा है भाई खुद का स्टैंड है नहीं क्या तेरा और कुछ भी कुछ भी बोलना शुरू कर देना हाला कि आपकी क्या विचारा बताईए जरू मुझे तो शालिन दिन पर दिन जो है बहुत हीज अजद आँ उसका